Hello friends, welcome back to another video on my YouTube channel MeVlogger तो दोस्तो आप लोग कैसे हैं? उम्मिद करते हैं, आप सभी अच्छे होगागाज हम बात करने वाले हैं गंगाए एक्सप्रेस वे की जो की राइबरेली जिले के गाउँं से रिलेटेड है और किस गाउं में कितनी जमीन का अधिगरहण होगा और साथी साथी उसका मुआवजा कितना होगा उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं तो पहला गाउं जो की है बैरिहार है 0.1350 हेक्टियार है जो की 1.09 करोड रुपैस गाउं की जमीन की कीमत है इसी प्रकार दूसरा गाउं जिगना है जिसकी कुल जमीन 2.39 हेक्टियार है और 5.25 करोड रुपैस भू अधिगरहण की वसूली की लागत है और इसी प्रकार तीसरा गाउं है भीक जिसकी कुल जमीन 1.7065 हेक्टियार है और कुल लागत 5.75 करोड रुपीस है इसी करम में अगला गाउं है मतरावली जिसकी कुल जमीन 4.0341 हेक्टियर है और दिये जाने वाला मौावजा 4.87 करोड रुपए है अगला गाउं भागीपूर है जिसकी कुल जमीन 0.6435 हेक्टियर है और इसकी कुल दिया जाने वाला मौावजा 1.49 करोड रुपए में है इसी क्रम में अगला गाउं सेमरी रनापूर है जिसके कुल जमीन 6.3856 हेक्टियार है और दिये जाने वाला मुआवजा 7.93 है करोड रुपए हैं और अब हम बात करने वाले हैं हाईवे पर कहा कहा बनेंगे बाईपास पांच किलोमीटर जगतपुर में भीग से जिगना तक की बाईपास 04.3 किलोमीटर बाबु गंज में इटारा बुजुर्ख से भागीपुर तक की बाईपास 11.07 किलोमीटर उचाहार में खोजनपुर से जसवली तक की बाईपास बनना है भार्ती राष्ट्रिय राजमार्ग प्राधी करण की ओर से जगतपुर बाबु गंच और उचाहार में तीन बाईपास के निर्माड का खाका खीचा गया था सासन की ओर से इने पहले ही मंजूरी दे दी गई थी इनके निर्माड के लिए उचाहर तहसील शेत्र के कुल सत्रा गावों में भूमी अधिगरहित की जानी है इन में से बैरिहार, जिगना, भीक, मतरौली, भागीपुर और सेमरी रनापुर में अधिगरहन की घोसला हो चुकी है यहां कास्तकारों की कितनी जमीन ली जानी है और कितना भुकतान होना है यह भी त्वय हो चुका है जुगमक दीपुर, जगतपुर, टांगन, इटारब बुजुर्ग, खोजनपुर, उचाहार, पट्टी, रहज कैथुवल, अरखा, चसौली, निवादा और चडराई में अवाड करने की तैयारी चल रही है तो दोस्तो यही थी राइबरेली जिले से निकलने वाली गंगा एक्सप्रेसवे की मुआवजे और भुवाधिकराण की जानकारी, उम्मीद करता हूँ कि आपको जानकारी जरूर पसंद आई होगी, अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करकर चैनल को सब सब्सक्राइब करना, साथ ही साथ बेल आइकन को भी आउन कर लेना ताकि भुविस में कभी मैं गंगा एक्सप्रेसवे की वीडियो डालू, तो इसका नोटिफिकेसन आप तक जल्द से जल्द पहुँचे, मिलते हैं दूसरे वीडियो के साथ तक कि मैं आप सेलवीदा ले